नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS अपडेट। आपके साथ मैं हूं शशि प्रिया और इस वक्त हाजिर हूं एक ऐसी खबर को लेकर जिससे आपको भी झटका लग सकता है। जी हां, एक ऐसे ऐप की जिससे आप काफी प्यार करते थे। वो ऐसा ऐप था जो आपको कई तरीके की जानकारियां देता था, आप भी उस पर कुछ शूट करके डाल सकते थे। शॉर्ट वीडियो बनाने और शेयर करने वाली मनोरंजक ऐप टिकटॉक पर भारत में रोक लगा दी गई है। केंद्र सरकार ने गूगल और एप्पल को नोटिस जारी कर इसे अपने अपने applications stores से हटाने के लिए कह दिया है। ऐसे में ये टिकटॉक के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। दरअसल मद्रास हाईकोर्ट की मदुरई बेंच ने इस ऐप के जरिए बनने और वायरल होने वाले आपत्तिजनक और अश्लील कंटेंट को लेकर चिंता जाहिर की थी बहुत पहले ही। कोर्ट ने उसी संबंध में 3 अप्रैल को एक आदेश भी जारी किया था। कोर्ट ने उसमें सरकार को देश भर में इस ऐप की डाउनलोडिंग पर रोक लगाने के लिए कहा था। अब उसी पर अमल करते हुए केंद्र सरकार ने ये बड़ा कदम उठाया है। टिकटॉक के विवादों में घिरने की जो प्रमुख वजह है वो ये रही कि हाल ही में राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में एक 19 साल के लड़के की हत्या कर दी गई थी। और हैरत की बात यह है कि जब उस लड़के की हत्या हो रही थी तो उसके दोस्त उसका वीडियो शूट कर रहे थे और फिर उसे उन लोगों ने अपलोड किया। और इस तरीके से हम आपको बता दें कि जब ये घटना सामने आई उसके बाद से हड़कंप मच गया, सनसनी फैल गई और तमाम जो आला अधिकारी थे उन्होंने फिर मीटिंग की और इस तरीके की घटनाओं पर रोक लगाने की बात की। हालांकि पहले ही कोर्ट ने आदेश जारी कर दिया था, चिंता जता दी थी, उसके बावजूद इस तरीके की घटनाएं हो गई। वहीं ऐप पर विभिन्न प्रकार के भद्दे और अश्लील जो कंटेंट हैं उसको लेकर भी अक्सर आपत्तियां आती रही हैं और जो बुद्धिजन है, वरिष्ठ लोग हैं, उन्होंने भी कई बार आपत्ति जताई थी, लेकिन फिर भी कोई भी सुधरने का नाम नहीं ले रहा था। टिकटॉक को चीन में डाउइन नाम से जाना जाता है। ये एक किस्म की मीडिया ऐप है जिस पर यूजर्स द्वारा छोटे-छोटे मनोरंजक वीडियो बनाए और शेयर किए जाते हैं। अगर आपका मन होता था तो आप मनोरंजक वीडियो बनाकर शेयर कर सकते हैं, लेकिन उसे अगर आप हथकंडा बना लें या फिर दूसरे तरीके से यूज करने लगे, अश्लील चीजें दिखाने लगे, तो फिर उसका असर हमारे समाज, हमारे सोसाइटी पे अलग पड़ता है। इसलिए इस तरीके की चीजों पर रोक लगना चाहिए और इसीलिए मद्रास हाई कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया था।
ये ऐप बाइट डांस का है, जिसे डाउइन के तौर पर 2016 में चीन में लॉन्च किया गया था, जबकि एक साल बाद इसे विदेशी बाजार में पेश किया गया था। तो फिलहाल टिकटॉक को ये बड़ा झटका लगा है। हमें दीजिए इजाजत, लेकिन आप देखते रहिए Next9news. नमस्कार, लेकिन सब्सक्राइब करना ना भूलें।